हलो एबरिवन, वेलकम चो माई चनल, स्पाइसी अरोमा सुधा की रसोई, आज मेरी वीडियो में हैं, पूरे हफ़ते की ब्रिकफास रेसिपी, मंडे टू सटर्डे और वीडियो को पूरे एंड तक देखीगा, गैरंटी है, आप इसमें से सारी रेसिपी को मंडे टू स्टर्डे ट्राइ करना चाहेंगे मैंने इस ब्रिकफास रेसिपी को हेल्दी वे में बनाने की कोशिश की है, इंस्टन बनती है, हेल्दी है और सभी को पसंद आएगी मारीक वाला लें तो अच्छा है, बहुत मोटा हो तो हलका से ग्राइंड कर लें और इसे अच्छे से बीट कर लेंगे, दोनों की क्वानेटी सेम है, दही और रवागी अभी मैंने पानी नहीं मिलाया है, और इसे बीट करके ढखकन लाके आधे गंटे के लिए साइड में रख देंगे, तब तक हम चटनी के तियारी कर लेते हैं गेस पर एक पैन रखा है और इसमें दो टेबल स्पून रिफाइंड ओयल डालेंगे, जैसे ही ओयल थोड़ा सा गरम हो जाए, जीरा मैं डाला है, बन टी स्पून, पान से छे लेशन की कलिया, एक हरी मिर्च और फ्रेश कोकोनट थोड़े से चॉप करके डाल दिया है, दस ताकि जो भी ओईल और जीरा जो भी पैन में चिपका है, वो पूरा का पूरा जार में आजाए, नमक डाल दिया है, थोड़ा सा धनिया पत्ता इसमें डालेंगे, फ्रेश कटा हुआ, ग्राइन कर लेंगे, पहले सुखा ही ग्राइन करेंगे, जैसे ही दर दरा हमारा पास तेयार हो हम यहां पर हाफ कप दही डालेंगे और वापस हलका सा पाने के छीटा मारते हुए इसे ग्राइंड कर लिया है और यहां पर हमारी चटनी तयार है इसे आप एज इस भी ले सकते हैं या फिर आप इसके उपर वापस करी पत्ता खड़ी लाल मिच और राय के तड़क लिख रहे हैं नमक डालेंगे स्वाद के हिसाब से इसमें और थोड़ी से चिली फ्लैक्स आप इसमें स्वाद के साथ डाल सकते यतना प्संद करते हैं सब्जी ने के बाद यहां पर मैं थोड़ा सा बेकिंग पौडर और बेकिंग सोडा मिलाने जारी हैं जिससे यह काफी फ्लफी बनते हैं तो यहां पर बेकिंग पौडर है वन फोर्थ टीस्पून बेकिंग सोडा है हाफ टीस्पून से थोड़ा सा कम है इतना ही डाले आप एक कप सूजी और एक कप दही के साथ थोड़ा सा पाइन डालके इसे अच्छे से मिक्स करेंगे ओवर बीट नहीं करे हलका सा घी डालके इसे बनाया जा सकता है तो बहुत लेस ऑयल के साथ यह रेश्पी बनके तयार होती है तो यहां पर मैं देशीगी का यूज कर रही हूं तो हर एक सांचे में थोड़ा घी डाल दे रही हूं और इसके बाद इसमें हम एक चमज भरके वन टेबल स्पून भ जालते ही रख सकते हैं और ढ़क के उसे आप इसे बना सकते हैं तो इसी तरह से आप बनके तयार होगा तो जैसे ही ऊपर का बैटर सूख जाए हम मैंने ज़ग दिया था कुछ पांच मिनट के लिए धीमी आज पर ऊपर का बैटर सूखने के बाद हम इसे फिलिप कर देंग बिलकुल हेल्दी वे में और टेस्ट भी आपको दो गुना बढ़कर मिलेगा बस चतनी बनाई चुके हैं हम इसके साथ इससे गर्म गरम सब करेंगे ठंडा होने के बाद भी बहुत अच्छा लगता है आप इसे बच्चों को टिफिन में भी दे सकते हैं बहुत जल्दी ब में लेजिज और चीज के साथ फिलिंग किया है यहां पे पेस्प्राउटेड मूंग लिया है रात को सोक कर करके रख ले और एक दिन के लिए आप इसे इस्प्राउट करने के लिए सुथी कपड़े में छोड़के रख दे हाफ कंप घर की फ्रेस्ट दही है खटी ना हो औ और दोनों का पेस्ट बनाके मैंने यहां पे तयार कर लिया है, बैटर बनाके तयार कर लिया है, ग्राइन कर लिया है, थोड़ा सा अगर बहुत गाड़ा हो तो आप इसमें पान भी मिला सकते हैं, यहां पे हाफ कप सूजी डाला है, दही और मूंग दाल का पेस्ट बनाने के तो आदे गंटे का रिश्क देना जिरूरी है और यहां पर सुझी फुल चुकी है तो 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 थोड़ा सा पानी और आट करेंगे और इसको थोड़ा सा ग्रीन तीनों को ले लिया है बारिक बारिक काट लिया है और बहुत बारिक काट लिया है वो मैंने इलेक्ट्रोनिक चॉपर में चॉप कर लिया है कैरट को और तीन से चाट टेबरी स्पून डाल देंगे और यहां पर प्रोसेस्ट चीज मैंने अभी कद्दू कस करके अड़ कर दिया है सबी चीजों को अच्छे से कंबाइन कर दिया है एक नॉन इस्टिक तबा लिया है दोसा बनाने वाला उसे पहले अच्छे से हीट करेंगे और इस तरह से पानी का छिड़काव करेंगे इसे ठंडा करने के लिए इस पानी को यह तो आप डायेक्ट सिंक में गिरा दिया है और इसे नैपकिन पेपर से वाइप आफ कर देंगे और हलका सा तेल डालके तबे पर ग्रीज कर लेंगे तो यहां पर अभी हमारा दोसा पैन चीला बनाने के लिए तयार है तो फ्लेम को भी हम लो कर देंगे यह प्रोसेस करना जरूरी है तब आपका चीला तबे क मिखें से घुमाएंगे बाहर तक ले जाएंगे और मिफ्रिशेश के प्सक्व मिख्षणा कर देंगे और उपर नीचर से पने क जब तक हमारा चीज भी मिल्ट हो जाएगा थोड़े देर के बाद धग दिया है थोड़ा सा पका है तो यहां पर मैंने वापस थोड़ा सा देशी की चारो तरफ डाल दिया है ताकि यह अच्छे से कुक हो सके और अच्छे से क्रिस्पी हो चुके तो जैसे ही इस तरह का कलर आने तक नीचे से हमारा चीला पक जाए इसे फोल्ड करके हम प्लेट में सर्फ कर लेंगे और इसे आप किसी भी रेडी मेट सॉस के साथ यह घर की बेनी हुई चटनी के साथ आप इससे सर्फ कर सकते हैं बच्चों को टिफन के दे सकते हैं या फिक घर पे फैमिले के साथ बैटफास्ट में से इंजॉय कर सकते हैं मैंने इस वीडियो में दो तरह की चटनी शेयर की है एक मंडे को और एक फ्राइडे वाली रेसिपी के साथ दो चटनी को आप सारी रेसिपी फालो कर सकते हैं चलते हैं बैटफास्ट नमबर थ्री पर जो वेडश जी की है जो है पाल नमक डालेंगे स्वात के हिसाब से हिंग डाल दी है वन फोर्थ टीस्पून वन टीस्पून के लगबग यहां पर चिली फ्लैक्स है अब सारी चीजों को अच्छे से मिक्स करेंगे पालक में काफी मौश्यर होता है तो अभी पानी नहीं डालेंगे एक टेबल स्पून यहां पाइनरोल डाला है दबादा के अच्छे से शाय से बाइन करना है है और यहां पानी की जरूरत नहीं पड़ी है और शाय खीजों के कंभाइन करके एक अच्छा सा हमें डो तयार कर लेना है मतलब साई चीजों को एक अच्छे से बाइंड करते विए में एक अठा कर लेना है तो बिल्कुल पानी की जुरूरत नहीं पड़ती है क्योंकि पाला में काफी मॉइशर होता है और यहां पर ढग देंगे और इसे छोड़ देंगे आधे गंटे के लिए स्टीम करने जा रहे हैं तो यहां पर इस्टीमर तैयार कर लेते हैं निचे मैंने एक भगोना रखा इसमें पानी बॉइल होगा पाई डाल दिया है और ऊपर एक छन्डी रख दिया है इसी ग्रीज कर दिया है ताकि हम इसमें जो रोल रखेंगे वह चिपके ना आधा गंटा हो चुका है सुजी यहां पर फुल चुकी है हाथों पर थोड़ा सा ओयल ग्रीज करेंगे या पानी भी लगा सकते हैं ताकि यह डो आपके हाथों पर चिपके नहीं और इसका एक सिलिंडर शेप में हम इस तरह का लोक्त ताक्र लेंगे तो जितना लंबवा जितना ठीक आपके बना चाते हैं उतना आप पोर्षन लेंगो हो इस तरह से आप एक और से बाहर लिए है इस से इस तरह के पीशे समेह कट करके आप इस ऑज इस चैने के साथा ले सकते हैν या फिर आप इस से तड़का ओजा SMALL मार के भी ले सकते हैं तो मैंने इसमेन तड़का लंगा थो आप देख सकते हैं बहुत जालेंगे और फ्रेश कटा हुआ को कोनट ग्रेट करके इसमें डाल देंगे तो देखने भी अच्छा लग रहा इस तरह से तड़की के बाद और खाने भी इसका स्वाद बढ़ जाता है तो इसे भी आप बेखफास रेसिपी फैमिली से इंजुआ कर सकते हैं तो आप इसे ट ब AGने करें लिए दो इस्यों करेंने एक रेचत द्सता लावूम ढूंट कर दो इनलिए तो इसी एезने करें जाए करें है को अविन के शिर्मला जाघ्र कर दाद आतिक सब्सक्राइब भी नारिए हम ये rolled oats को भून लेंगे थोड़ा सा roast कर लेंगे इसे तो half cup rolled oats को आप pan में medium high flame पे चलाते हुए हलका सा color change होने तक roast करेंगे और फिर इसे आप दूसरे बरतर में transfer कर लेंगे दूसरा pan रखा है जिसमें हम veg upma बनाएंगे तो 3-4 तेबल स्पून आप इसमें डाल सकते हैं और सारी चीजों का बनाएं दर्का मारेंगे तो सबसे पहले मैंने बारीक कटा हुआ लेसन डाल दिया है जो एक से डेट टेवल इस पून आप डाल सकते हैं जैसे लेसन मेंसे कर लेंगे इस रेसिपी को आप वेट लूस करने के डाइट प्लान में भी ले सकते हैं थोड़ा सा ओयल काम डालेंगे अपर ग्रेंचिली का टीवी डाल दी है शिम्रा मिर्च का टीवी आड़ कर दी है इनको भी हल्का सा मेडियम हाइफ लेंपे चलाते हुए क्रंची कुक ही तो अपर फ्रोजन पीज ढाल दिया है अगर सीजन है ने तो आप फ्रोजन लेव फ्रोजन जो है वह जल्दी कुक हो जाती है और यहां पर अबसाले पर देगी मिरच और गरम मसाला पहले आप हलदी को डालने और ठोड़ा कच्छा पन निकालने तक बुन ले और गराम मसाला और आप कश्मीरी रचली पॉडर या फिर देगी मेरे चाप इसमें आड़ कर सकते हैं टमाटर डाल देंगे टमाटर को भी में हलका सा सौफ्ट होने तक कोक कर लेंगे टमाटर जल्दी सिकल जाए इसके लिए हम स्वाद केशाब से इस समय सौल्ट डालने के बाद इससे ढख देंगे धीमियाज पर और टमाटर को थोड़ा सा सौफ्ट होने देंगे यहां पर वापस देख लेते हैं टमाटर थोड़ा सौफ्ट हो चुका है एक बाद चला लेंगे इसे और यहां पर होट गार्लिक सौस आड़ कर रही हूं आप कोई भी कैचप या फिर टमाटर सौस इससे में आड़ कर सकते हैं थोड़ा सा इसके फ्लेवर को एन्हेंस करने के लिए एक कप पाई डाल रही हूं हाफ कप रोल्ड ओट के साथ आप एक कप पानी आड़ कर सकते हैं बॉयल आने देंगे इस पानी में एक बार ढख देंगे ताकि जल्दी से इसमें बॉयल आए बॉयल आने के बाद इसमें रोस्ट किया हुआ रोल्ड ओट्स आड़ कर देंगे हाफ कप से थोड़ा ज़्यादा रोल्ड ओट से ले सकते हैं जो एक से दो लोगों के लिए एनफ रहेगा तो धख देंगे धीमियाज पर इसे पकने देंगे जैसे ही पानी सूख जाए तब आप धखकन हटाएंगे और यहाँ पर मैं वन टी स्पून के लगबाग बटर डाल रही हूं बटर भी ऑप्शनल है अगर आप इसके फ्लेवर को बढ़ाना चाहते हैं तो बटर डाले वरन्न वेट लूज डाइट प्लान में आप इसे शामिल करना चाहते हैं तो बटर को अवायट कर सकते हैं इस ओट्स वेजुकमा को हम सर्व कर लेते हैं तो इसके प्लेटिंग कर रही हूं प्लेटिंग करने के लिए मैंने थोड़ा सा कटे हुए टमाटर के साथ इससे साइड में गार्निश कर दिया चो देखने में बहुत अच्छे लगेंगे और आप साथ में इस टमाटर को भी दिखा सकते हैं तो बस से मैंने सर्व कर दिया प्लेट में उपर से और भी इससे गार्निश कर सकते हैं कटिवी हरी मिर्च पुदेना के पत्ते और लेमन के साथ तो मॉर्निंग में कुछ हल्दी खाना चाते हैं तो इस रस्पे को जरूर ट्राइ करें बहुत जल्दी बनती है बहुत तेस्टी भी होती है और हल्दी भी है चलते हैं नेक्स्ट बेपफास रस्पे पे जो है नंबर फाइब फ्राइडे के लिए यह है मिक्स वेज रवा कर लिया है अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें गुठ्लिया ना हो और ढग देंगे आदे घंटे के लिए ताकि सूजी अच्छे से फुल के तयार हो सके लिए मिक्स कर लिया है ढग देंगे आदे घंटे के लिए साइड में रख देंगे तो इस इडली के साथ खाई करना है कि यहां पर मैं डाल दिया है मुंघ फली इसे भी हल्का सा रोजट कर लेंगे और चट्नी में हल्का सा यल्लो कलर देने के लिए आपर फोर्द टी स्पून के लगभग हल्दी डाल दिया है सिसके बाद यहां पर एक मीडिम साइज का टमाटर बारे कटा हुआ आ रमाडर जैसे हलका सॉफ्ट हो जाए इसमें गैस बंद कर देंगे थोड़ा सा पाई डालेंगे ताकि इसका तंपरेचर डाउन हो सके और इसे हम ग्राइन तुरंद कर सके तो हमें पाई डाल दिया है पाई डालने से क्या होता है पैन में जो भी मसाला तेल लगा होता है वह एक पाई करना कना जाती है तो थोड़ा सा पानी कम लगे तो वापस पाई ॉपर को और का फिक भी ओचुकी है इतना ही थिक रखना है हमें सूजी बनाने के लिए यहां पर इसे और हल्दी बनाने के लिए तीनों कलर की शिम्ला में चैट कर दी है और बिल्कुल फाइनली चॉप करके मैंने यहां पर इलेक्ट्रोनिक चॉपर में चॉप करके गाजर को डाल दी है जो गर्मी वाली गाजर आती है सारी सब्जियों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे नमक डालेंगे स्वात के हिसाब से अब इसे स्प इडली बनाने के लिए टैयार है तो बहुत टेस्टी बनती है इंस्टेंट है हें तो यहां पर इडली वाला इस्टैन मोल्ड लिया है और इसे GPS कर लिया है और इसमें इस तरह से इडली बैर्टर को सिफ्ट कर लेंगे और स्टीमर गैस पर रखा हुआ है पानी में बॉयल बोल रही हूं यहां पे कुक हो चुका है इस्टिक में बिल्कुल भी चिपका नहीं है तो बस इसे नाइफ के हल्प से इसे हम रिमूव कर लेंगे तो देख सकते हैं जो इडली का मोल्ड है वो बिल्कुल क्लीन आ रहा है इडली हमारी बहुत सॉफ्ट है और सब्जी कलरफु बहुत सॉफ्ट बनी है और चट्नी तो बहुत लाजवाब है एक बार चट्नी को ज़रूर ट्राइ करिए गए इडली के साथ आपको बहुत अच्छी लगेगी लास्ट बट नॉट दा लीस्ट सटड़े के लिए देख लेते हैं मिक्स वेज मियोनीज सैंडविच रिस्प तो एक से दो टेबल स्पून इसाथ आप दाल सकते हैं तो मैंने दो तरह की यहां पर यूज की है एक म्यूनीज इattend टाल की थोड़ी सी कम थी मेरे पास यहां पर तंदूरी फ्लेवर में मियोनीज रखी है वो भी आठ कर रही हूँ वेज मियोनीज है तंदूरी फ्लेवर म फिलिंग को तयार कर लेंगे सब्जी वाले को सब्जिया अपने मान पसंद किसा आप से भी डाल सकते हैं सीजिय सब्जिया से बारी काट कर डाल सकते हैं वारना जो सब्जिया मैंने आपको एडवाइस किया है वह इस पर डाल सकते हैं तो यहां पर इसे और अच्छा सा फ्ले और दोनों साइड हम बटर लगा देंगे तो मैंने आप पे ग्रिलिंग वाला पैन लिया है और उसे बटर से ग्रीज कर दिया है ताकि हमारी जो सैंडविच है वो अच्छे से क्रिस्पी कुख हो सके तो दोनों ब्रेट को दो पेर बना रही हूं और इसमें सिफ्ट कर दिया ह और फ्लिप करते हुए दोनों साइड अच्छा सा ब्राउन कलर आने तक हम इस ब्रेट सैंडविच को सेख लेंगे तो इस ब्रेट सैंडविच को आप बच्चे को टिफिन में दे सकते हैं बच्चे तो वैसे भी सैंडविच बहुत पसंद करते हैं और बहुत हेल्दी वे म मैंने इसे भी बनाया है और इंस्टन बनने वाली है पूरे वीक की विकफास्ट मेन्यू कैसी लगी आपको बताईएगा जरूर कमेंट बॉक्स में पसंद की हो तो लाइक का बटन जरूर दबाईएगा और अगर आप चाहते हैं कि मैं अगली वीडियो में ऐसे ही पूरे ह अगर बटन जरूर दबाए ताकि आपको आगे आने वाली नई रेस्पीस की वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके और आप मेरी नई वीडियो नई रेस्पीस मिस ना कर पाए मिलती हूँ ऐसे ही किसी यूसफिल वीडियो के साथ तिल देन टेक केर ओफ यॉरसेल्फ हैपी क कि यू कि बाए बाए